नमस्कार नोकरी की तलाश कर रहे व्यक्तियों को आज कोई सुनहरा अबसर प्राप्त होगा। आज के दिन गुड और शहत का सेवन कीजिए, आपको लाब मिलेगा। अब बात करते हैं मुलांक नमबर दो की, जिनका जन किसी भी मैने की 2, 11, 20 या 29 तारीक को हुआ है, उनका मुलांक ब बात करते हैं मुलांक नमबर 3 की, जिनका जन किसी भी महिने की 3, 12, 21 या 30 तारीक को हुआ है, उनका मुलांक बनता है नमबर 3, बिजनस में कोई बड़ी डील फाइनल कर सकते हैं, घर में खुश्यों बराज महौल रहेगा। आज न्यूली वेडिंग कपल संतान से संबंदि प्राप्त कर सकते हैं, घर के बड़े बुजुर्गों के स्वास्ते का ध्यान रखने की आज अवेशकता है, और लाल रंका रुमाल अपने पास रखी है, जिससे आपको लाब मिलेगा। अब बात करते हैं मुलांक नमबर 4 की, जिनका जन किसी भी महिने की 4, 13, 22 या 31 तारी हैं, ससुराल पक्षे कोई शुब और सुकत समाचार भी मिल सकता है, यदि कुछ समस्या लगे तो गेहूं का दान कीजी आपको लाब मिलेगा। अब बात करते हैं मुलांक नमबर 5 की, जिनका जन किसी भी महिने की 5, 14 या 23 तारीक को हुआ है, उनका मुलांक बनता है नमबर आज संपर्क स्थापित होंगे, जो फ्यूचर में मददगार साबित होंगे। यदि कुछ समस्या लगे तो मंदिर में जाकर विश्नु जी की सेवा कीजिए, आपको लाब मिलेगा। अब बात करते हैं मुलांक नमबर 6 की, जिनका जन किसी भी महिने की 6, 15 या 24 तारीक को ह हुआ है, उनका मुलांक बनता है नमबर 6, बिजनस में आपके कॉम्पीटीटर आपकी छवी खराब करने का प्रयास करेंगे। जीवन में पिछले कुछ दिनों से चल रही समस्याएं और कठिनाईयों से आज रहत मिल सकती है, विद्यारतियों को शिक्षा के शेतर में सफल परता मिलेगी, यदि कुछ समस्या लगे तो गुड का दान कीजिए जिससे आपको लाब मिलेगा, अब बात करते हैं मुलांक नमबर 7 की, जिनका जन किसी भी महीने की 7, 16 या 25 तारिक को हुआ है, उनका मुलांक बनता है नमबर 7, आफिस में काम का बोज अधिक होगा, आज मानसिक और शारिरीक रूप से खुद को कमजोर महसूस करेंगे, खर्चों की अधिकता के कारण आर्थिक स्थिती बिगड सकती है, माता के स्वास्थे को लेकर सचेत रहें, यदि कुछ समस्या लगे तो पिता के चरण सपर्ष कर आशिरवाद लें, आपको लाब मिलेगा, अब बात करते हैं मुलांक नमबर 8 की, जिनका जन किसी भी महीने की 8, 17 या 26 तारिक को हुआ है, उनका मुलांक बनता है नमबर 8, कानूनी मामलों में चल रही अर्चने, आज दूर होंगे, करीबी रिष्टिदार के साथ प्रोपर्टी को लेकर वादिवाद होने की संभाव बिजनस में आज कोई बड़ा निवेश ना करें, स्वास्ते की दृष्टि से आज का दिन उत्तम रहेगा, यदि कुछ समस्या लगे तो लोहे की वस्तूओं का दान कीजिए आपको लाब मिलेगा, अब बात करते हैं मुलांक नमबर 9 की, जिनका जन किसी भी महीने की 9, 18 य स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन उत्तम है, आज के दिन पीले रंका धागा गले में डालिए आपको लाब मिलेगा, आज हमने बात की 28 जनवरी के राशी फल की, कल मिलते हैं 29 जनवरी के साथ, नमस्कार.